हेलो श्टूडेंट्स मैं शशी सिडाना स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल केमिस्ट्री एंड जी के शशी सिडाना पर साथियों हमारे कख्षा बारा रसाइन विज्ञान जैट आई सी ए आर रीट लेवल वन रीट लेवल टू पटवार वा अन्य परत्योगी प्रिक्षाओं में समन्य विज्ञान सबंदी वर्सप ग्रूप बनाए गए हैं जिसमें उस कंप्यूटिटिव एक्जाम से या क्लास बेश्ट भेज़े जा रहे हैं यदि आप भी इस ग्रूप में जुड़ना चाहते हैं तो हमारे मुबाइल नंबर डबल लाइन टू एट सैवन एट टू नाइन जिरो फाइव पर अपना मैसेज करें नाम वेपता लिखकर आपको सबंदित ग्रूप में जोड़ दिया जा क्या है सबसे पहले तो हमें यह पता होना चाहिए कि सेल और बैंटरी में क्या फरक है कई सेलों को जब हम श्रणी करम में जोड़ने पर जो युक्ति हमें प्राप्त होती है वह बैंटरी कहलाती है जैसे ये एक सेल है पलस माइनस अब इसके साथ एक सेल मैंने और लगा दिया फिर एक सेल और लगा दिया तो ये बैंटरी बन गई ये तो था सेल ये सेल था करूए साथ अब बैंट्रियां जो होती हैं वो दो परकार की होती हैं एक प्राथमिक प्राइमरी और एक द्वित्यक स्कैंड्री प्राथमिक बैंट्री और दूसरी द्वित्यक बैंट्री प्रात्विक बैंट्री और द्वित्यक बैंट्री प्रात्विक बैंट्री और द्वित्यक बैंट्री भी क्या फरक है प्रात्विक बैंट्री वो बैंट्री होती है जिसे हम चार्ज नहीं कर सकते एक बार यूज करने के बाद यदि हमें करंट देना बंद कर गई है तो मैं इसको फैकना ही पड़ेगा इसकी जगे नई Bantry यानी नए सेल शृर्णी करम में जोड़ने पड़ेंगे Bantry के सेल हैं शृर्णी करम में जोड़े हुए जैसे आपको उधारन दे दू जो हमारी घड़ी है घड़ी के अंदर जो सेल डला होता है गड़ी में एक ही सेल होता है वो प्राथ्विक सेल का उधारने प्राथ्विक सेलों को अगर हम शेर्णी क्रम में जोड़े तो प्राथ्विक बैटरी बनती है अब प्राथ्विक सेल क्या होते हैं जिने हम चार्ज नहीं कर सकते एक बार हमने काम में ले लिया उसको और वो से दूत्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्यक्ट्य है रसायन भरे होते हैं इसमें यानिकुल में लाके यह रसायनिक अरजा को विध्यूत अरजा में कनवर्ट करती है और जैसे जैसे यह रसायन समप्त होते जाते हैं यह बेंट्री काम करना बंद कर जाती है दूट्यक बैंट्री वह बैंट्री होती है जो रसाइनी कुर्जा को विद्धू तुर्जा में बदलती है एवं विद्धू तुर्जा को पुने रसाइनी कुर्जा में बदलती है जैसे हमारा इन्वर्टर दूत्यक मेंटरी है जब लाइट चली जाती है तो वो उसमें जो रसाइन भरे हैं उसको विदुतुर्जा में बदलने लग जाता है और जैसे लाइट वापिस आती है वो विदुतुर्जा को रसाइनी कुर्जा में बदलने लग जाता है इस परकार हमारा इंवर्टर दूत्यक मैंटरी है क्लियर रसाइनी कुर्जा को विदितुर्जा में बदलता है और विदितुर्जा को रसाइनी कुर्जा में भी बदलता है कुल मिलाके इसमें होने वाली अभी किरिया अनुत कर्मनिया होती है यानि एक ही दिशा में चलती है अनुत कर्मिया मतलब एक ही दिशा में चल रही है और इसमें होने वाली अभी किर्या उत कर्मिया होती है यानि दोनों दिशाओं में चलती है तो दोनों दिशाओं में चल रही है रसाइनी गुर्जा विद्यतुर्जा में बदल रही है विद्यतुर्जा रसाइनी गुर्जा में बदल रही है इसमें एक डिरेक्शन में चलेगी अब इसमें जो हम एक्जामपल डिसकस कर रहे हैं दो एक्जामपल हमारी किताब में दिये हैं इसके एक तो प्राथवी लेकलांशे सेल लेकलांशी या लेकलांशे शुश्क सेल या लेकलांशी सेल और दूसरा मरक्री सेल सबसे पहली बात करें हम शुश्क सेल की तो शुश्क सेल की स्टक्चर देख ले पहले हम फिर किरयाविदी डिसकस करेंगे इसकी तो शुश्क सेल में जस्ते का बना जस्ता जिंक का बना आवरन है जो एनोड का काम करता है इसके बीचों बीच कार्बन की एक छड़ लगी होती है जो कैथोड का काम करती है तो यह जो कार्बन छड़ है यह कैथोड का काम करती है जिंक के आवरन के ठीक पीचे की और जिंक के आवरन के बिल्कुल पीचे यानि इस स्पेस के अंदर यहाँ यह परा हुता है यह यहां चुरण भर आ होता है यह यह पावडर होता हैति मिन की पावडर भरा होता है कि यह पावडर भरा हुए मनौत तू और कार्बं का प्लस कार्बन का तो यह स्ट्रक्चर है हमारे पास शुश्क सेल की और कार्बन की छड़के ठीक उपर दाद्टू की एक कैप मेटल कैप ब्रास कैप यहां लगी होती है तो मेटल की कैप लगी होती है कार्बन की छड़के उपर रेडियो में जो सेल डलते हैं हमारी गड़ी म के इंदर की और कार्बन का चूर अवर यह को रखी होती है जो कैंटर का र्या करते र 맞아 मापके सामने और इसमें वाली अभी किरिया क्या होगी देखो जिन टा काम कर रहे हैं तो है तो रहे हम जानते हैं कि अभी की रहा हुती है तो जड़न बदल जाता है जड्डेन प्लस टू में दो इलेक्ट्रोन डोनेट करके जड्डेन बदल जाता है जड्डेन प्लस टू में दो इलेक्ट्रोन डोनेट करके अब यह जो दो इलेक्ट्रोन बनते हैं यह जो दो इलेक्ट्रोन बनते हैं ये अंदर की और इस्तित अमोनियम आयन से किरिया करते हैं ये जो दो इलेक्रोन बने हैं ये अंदर की और इस्तित अमोनियम आयन से किरिया करते हैं तो NH4 प्लस से जब ये दो इलेक्रोन किरिया करते हैं अब इस पे प्लस वन ने ये माइनस के दो हो गए तो यहां 2 electron 2 electron किरिया करेंगे तो NH4 कैसे बना देखो NH4 प्लस अगर हम देखते हैं तो इसका मतलब है NH3 dot H plus NH4 plus का मतलब है NH3 dot H plus तो H plus जो होता है यह जो H plus यहाँ से निकला है इसमें electron जुड़ेगा अब 2 NH4 plus हैं इसका मतलब 2 NH3 हैं दो H-プ्लस है तो यह जो 2H- Plus है यह दो इलक्रोन से किर्या कर जाएंगे अमोनिया तो H-T मिल जाएगी और 2H-Plus जो है वो H-To में बदल जाएंगे तो अम्वोनियम आहेन इसoofowers किर्या कर जाते हैं अमोनिया और हैड्रोजन बन जाती है अब यहां जो हैड्रोजन बनी है ये तो अंदर जाकर MNO2 से किरिया कर लेती है ये जो हैड्रोजन बनी है ये अंदर जाकर MNO2 से किरिया कर लेती है और ये जो अमोनिया बनी है ये इस जड़न प्लस टू से किरिया कर जाती है तो हैड्र hydrogen का एक प्रमानू Mn.ò2 के एक अणूसे करिया करता है और यह Mn.O.OH bana देता है Mn.O.OH bana देता है अब आप देगे H2 थे तो 2 से multiply करना पढ़ेगा मेरे को तो 2 Mn है तो 2 से multiply यानि 2 Mn.O.2 1 Mn.O.2 एक मूल hydrogen से करिया करता है और 2 Mn.O.OH में बदल जाता है और जो जड्डन प्लस टू थे वो अमोनिया से किर्या करते हैं तो एक जड्डन प्लस टू आयन चार अमोनिया से किर्या करता है और संकुल बनाकर स्थाई हो जाता है जड्डन NH3-4 प्लस टू संकुल का यहां निर्मान होता है और ये संकुल बनाकर स्थाई हो जाता है इस परकार ये कैथोड की रेक्षन है ये जो दोनों रेक्षन मैंने लिखी है ये कैथोड की रेक्षन है इनको हम कंबाइंड करके भी लिख सकते हैं इकठा गरके भी लिख सकते हैं अलग-अलग भी लिख सकते हैं अल assessments को जुड़ना अप्चेन होता है यहां भी EEG होआ है कलियर कर देता हूं कैसे मनें 2 था ओपर क्या वेशा हता है माइनस का 2 ओपर आवेशा हता है माइनस का 2 यहां साल यहांToday वब पे प्लस चार अब यहां देखें Mr. Mr.Mr. Mr. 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 अएच अब उ पे होता है माइनस का दो और ओड़ता है माइनस का एक तो माइनस का दो और माइनस का एक माइनस का 3 तो यहां प्लस 3 MMP तो यहां MMP प्लस 4 आवेश है यहां MMP प्लस 3 आवेश है तो यांए MMP का अपजेन हो रहा है Mn-O2 का अपजेन हो रहा है जिसमें Mn-PLA 서 4 से प्रिवर्तित हो गया है Mn-PLA 서 between 3 के अंदर तो यह कैथोड की अभी किरिया थी तो ये पूरी प्रोसेस है शुष्क सेल की एक बार फिर रिपीट कर दें तो भाहिया आवरन पहले स्टक्चर देख ले भाहिया आवरन जस्ते का बना होता है जिसके बिल्कुल भीतर की और अमोनियम कॉलराइड और जिंक कॉलराइड का पेस्ट बरा हुआ है उसके अंदर MNO2 और कार्बन का चूरं है जिसमें कार्बन की छड़ लगी हुई है कार्बन की छड़ के उपर धात्यों की एक कैप लगी होती है जिंक का जो आवरन है वो एनोड का काम करता है कार्बन की छड़ यां कैथोड का काम करती है अब किर्याविदी पर देखें जिंक का आवरन जब एनोड का काम कर रहा है तो एनोड पर उक्सिकरन हुआ जड़न बदल गया जड़न प्लस टू में दो इलेक्रों त्याग कर अब वो दो एलेक्रों अंदर जाकर NH4 प्लस से किरिया किये और अमोनिया और हैड्रोजन बना दिया अब अमोनिया ने क्या किया जड़न प्लस टू से किरिया करके संकुल बना दिया और हैड्रोजन ने क्या किया MNO2 का अप्चेन कर दिया MNOOH में तो ये पूरी प्रोसेस थी शुशक सेल की और शुशक सेल से ध्यान रखना हमें 1.5 वول्ट की धारा प्रापत होती है 1.5 वول्ट का करण्ट हमें यहां मिलता है वोल्टेज मिलती है विबव मिलता है विबव बोलने तो ज़्यादा बेटर है 1.5 वोल्ट का विभव जो होता है वो हमें मिलता है शुशक सेल से क्लियर अब नेक्श देखे हैं मरकरी सेल दूसरा सेल जो है मरकरी सेल तो मरकरी सेल को समझते हैं आओ क्लियर करें क्या है मरकरी सेल तो अब बात कर रहे हैं mercury cell की, mercury cell क्या है तो mercury cell जो है पहले तो structure बना दूँ आपको मैं, जो हमारी wrist watches होती है, घड़ी में जो छोटा सा cell डलता है, वो mercury cell है तो mercury cell में आलमुस्ट ये शेप होती है, mercury cell की ये mercury cell है अगर इसको मैं यहां से कट करूँ तो इसके अंदर से तीन लेयर निकलेंगी ये मालो कट कर दिया इसको तो इसके अंदर जो तीन लेयर है उन लेयर को देखे हम लोग तो सबसे पहले तो इसके अंदर जो पहली लेयर है वो है जड़न की जड़न यहां एनोड का करिया करता है, जिनकी पहली लेयर है और जो लास्ट लेयर है तीसरी लेयर है वो है हईच ग awesome की जो कैथोड का गाम करती है जडन एनोड है और HGO कैथोड है और इन दोनों के बीच में इनको अलग करने के लिए ताकि एनोड और कैथोड अपस में जुड़े नहीं KOH विद्दू तब गटाय भरा होता है KOH विद्दू तब गटाय के रूप में भरा होता है ये मरकری सेल की स्ट्रुक्चर ए जसमें तीन लेयर है पहली लेयर जिंक की जो यहां एनोड का करया कर रहा है दूसरी लेयर HGO की जो यहां कैथोड का करया कर रहा है और दूनों के बीच में KOH व्द्दू तब गटाय भरा हुआ है ताकि एनोडर के थोड़ अपस में जुड़े नहीं अब मरकरी सेल की विशेष्टा है कि ये लगातार स्थिर मान की धारा देता रहता है इसको कलियर करें हम बात को स्थिर विभव हमें पराप्त होता है इससे गड़ी आपने देखी होगी दिवार गड़ी और हात वाली गड़ी में एक फरक रहता है दिवार गड़ी क्या है जैसे जैसे सेल डाउन होता है गड़ी जो होती है वो सलो हो जाती है और अपने को टाइम पीछे बताने लग जाती है जैसे 8 जुस्ट में जहुँ आप बज्या होते हैं इसका मतलब उसकी उल्टेज 9ज डिरे डाउन होती है लेकिन रिष्ट वोचेज आपकी जो कलाई वाली घड़ी है उसमें आपने देखा होगा उसकी वोल्टेज डाउन रहुँ होती होँ वो एक दम बंद हो जाती है चल र और मरक्रीज की वीश्षिता होती है कि इस्तेर वीवह प्रापत होता है उससे जिसका इसकेस्ट जो मान है 1.55 शुष्क सेल काल अइक पॉइंट पांच जिरू वॉल्ट इसका जो भी है 1.35 अब इसकी रेक्शन रेखे है हम लोग ए अनलोड जडन है तो जड़न पर उक्षी करना होगा जड़न बदलेगा किसमें जड़न प्लस टू में दो इलेक्टोन डोनेट करके अनोड पर तो वही प्रोसेस होनी है जड़न बदलना है जड़न प्लस टू में दो इलेक्टोन डोनेट करके अब जब जड़न प्लस टू बना अभी हमारी ब एक्षन पर भी लेके चलूंगा मैं आपको यहां बन गया जड़न प्लस टू के वेच में पड़ा है ओएच माइनस के वेच माइनस तो जड़न प्लस टू जब ओवेच माइनस से किर्या करेगा तो जड़न ओवेच की ट्वाइस बन जाएगा क्योंकि इसका आवेच जो होता है वो यहां आजाता है जड़न ओवेच की ट्वाइस तो यह दो ओवेच माइनस यूज होगे तो जिंक हाइड्रोकसाइड बन गया अब सबसे इंपोर्टेंट बात आपको मैं बता रहा हूं हाइड्रोकसाइड तो मिश्टी सेक्ड में भी आ हाइड्रेट्टड ओकसाइड हाइड्रोकसाइड की फुल फोम होती है हाइड्रेट्टड ओकसाइड जल योजित ओकसाइड यानि जल योजित ओकसाइड हाइड्रोकसाइड जो होता है वो जल योजित ओकसाइड होता है तो जब भी आप हाइड्रोकसाइड को उसकी नैच भ verl कार्णिया अब यहां एक हम लाना चाहां तो उसमें भी चाहिए हरा हाक है तो मैंने तो हैं जल निकाल दिया ऑच पचागे जड़ नो तो जड़ नो फ्लस एक्स तो बस गया अबहु देखansa किया हूई है अबहों कि इंते इन्ट की इल्ट शो से में अब लिखा रहा हूं है जड़न वसके टॉन से alors जा Danish की ट्वाई से जड़नों की ट्वाइस केंसे अब हमारी बुक में जो एक्षन दिए हो दिए जड़न पलस टू ओवच माइनस इक्वल टू जड़नों प्लस एक्ष्टू ओपलस टू इलेक्ट्रोन यह नोड की अभी किरया दिए हमारी बुक में जबकि वह बनी कैसे वह आपके सामने स्टेब स्टेबुर कर दिया है जड़न के से बदला जड़नों पलस टू में तो जब यहां जड़नों पलस टू बने तो ऑघ्राइश की ओअ करके जड़नों Casey ट्वाइस बना गए zajड़नों प्लस ह्टू रिजल्ट निकाल लोगे तो आपको नोड की अभीकिरा यहां प्राप्त हो जाएगी तो इस प्रकार नोड पर जो अभीकिरा वी क्या बिल्कुल अपोजित रेक्शन होगी कैफोड पर निहा लिए देता हूँ एनोड पर क्या हुआ जड्डेन प्लस टू ओ एक्वल टू जड्डेन ओ प्लस एच्टू अब आप देखे कैफोड था किसका एच्जी ओ का तो यहां जो जड्डेन ओ बना जड्डेन की जगह आप एच्जी लिख दें तो ही इसट्यो का कैफोड था जड्डेन की जगह एच्जी लिए ठाग दो और यइक्शन उल्टी लिच दो चैंशन अपने हाथया जारी तो जड्डेन की जगह एच्छी लिखा फ्लस एच्टू ओ प्लस टू एल एक्टू टू च्ग ज्ड्डेन till ए लाएन हमें वापिस मिल जाते हैं इसलिए यह सेल जो हूता है वो हमें इस्थिर विभव देता है और इसका जो विभव मर्कृरी सेल का 1.35 वोल्ट एक पईंट तीन पांच वोल्ट तो यह मर्कृरी सेल था आपके पास तो दो अपरात्वी एक सेल हमने क्लियर कर लिए टगलाशे सेल और मरक्री सेल क्लियर रिपीट करें एक बार तो तीन लेए इसमें पहली लेहर जबिड़क कार्य कर रहा है बीच में वैद तब हट लिया हुआ दूसरी तीसरी लेन जो 25 जो कि जो कैफोर का गाम कर रहा है जबंपक्र आंधर की आपके सामने प्रोसेस आजाएगी पूरी मरक्रीसेल की बहुत इमपर्टेंट है कॉश्चन इस जबार अगर सेल से कॉश्चन आता है दोजार भीस के पेपर अगर से कॉश्चन आता तो सैवन्टी परसेंट प्रॉलबिलिटीं इसी सेल के आने की इस बार बहुत इंपोर्टेंट इस बार के लिए तो विशेश फोकस रखना इस पर डायग्राम आपके सामने को जुरूरी नहीं कि हम बुक वाला डायग्राम मनाएं आपके सामने हैं उस तरह से शो कर सकते हैं आप तीन लेयर क्लियर दिखनी चाहिए चाहिए वह पूरे सेल में बना लेयर होगी और यह बीच में के वाच भराय तीसरी लेयर होगी तो इस तरह चाहिए आप पूरे सेल में दिखा दें उससे फरक नहीं पड़ेगा कोई तीनों लेयर क्लियर हो नहीं चीए कोई जुरूरी नहीं कि बुक वाली क्रैमिंग ही करें लो उमीद करता हूं आपको स